हेई वड़ीस अप गाईज वेलकम बैक टू एनदर वीडियो गाईज आज का इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कैसे फेस्बुक एकाउंट पार्मानेंटली डिलिट करना है तो गाईज चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और देख लेते हैं कैसे फेस्बु एप ओपन करना होगा आप फेस्बुक लाइट से भी कर सकते हो और फेस्बुक का ओफिसियल एप से भी कर सकते हो तो मैं फेस्बुक का ओफिसियल एप से डिलिट करके आपको दिखाऊंगा तो फेस्बुक का ओफिसियल एप में ओपन कर लूँगा उसके बाद आना होगा Access and Control यहां पर क्लिक करना होगा यहां पर आपको मिल जाएगा दो अप्सन Deactivation and Deletation तो यहां पर क्लिक करना है Second Option यहां पर क्लिक करना होगा Delete Account Continue to Account Deletation यहां पर क्लिक करूँगा तो यहां से एक Reason सिलेक्ट करना होगा क्यों आप Facebook एकाउंट डिलेट करना चाहते हो तो मैं फहला वाला Reason सिलेक्ट कर लेता हूँ I spent too much time on Facebook उसके बाद Continue to Account Deletation यहां पर क्लिक करना होगा इसको स्कॉल करके नीचे आना होगा Delete Account यहां पर क्लिक करना है उसके बाद यहां पर आपका Facebook का पास्वार्ड एंटर करना होगा आप Facebook का पास्वार्ड भूल चुके है तो आप मेरा वीडियो देख सकते हो मेरा चैलनल पर अल्रेडी वीडियो है कैसे आप Facebook का पास्वार्ड पता कर सकते हो तो यहां पर मैं Facebook का पास्वार्ड एंटर कर लेता हो फेस्बुक का पास्वार्ट एंटर करने के बाद कंटिन्यू करूंगा तो यहां पर लिखा रहा है कि एक बार फेस्बुक एकाउंट डिलीट करने के बाद अब दुबारा अपना एकाउंट रिकोबर नहीं करवाओगे लेकिन 30 देज के आंदर आप अपना एकाउंट लोगिन करोगे तो अपना एकाउंट बापस आ जाएगा लेकिन एकाउंट डिलिट करने के बाद 30 days तक आप एकाउंट पर लोगिन नहीं करोगे तो आपका एकाउंट 30 days के बाद पर्मनेंटली डिलिट हो जाएगा तो मैं डिलिट एकाउंट पर क्लिक करूँगा फ्रेंड्स आप देख सकते हो मेरा एकाउन पर्मानेंटली डिलिट हो गया है 30 देस मेरा एकाउन पर लोगिन नहीं करना है 30 देस के बाद मेरा एकाउन पर्मानेंटली डिलिट हो जाएगा तो इससारा से आप आसानी से आपना Facebook एकाउंट पर्मानेंटली डिलिट कर सकते हो I hope guys अब सभी को मेरा ये वीडियो पसंद आया वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को ज़रू सब्सक्राइब कर लेना मैं मिलता हूँ अब से अगली वीडियो में तब तक के लिए टाटा और गुडबाई